लेटेस्ट अपडेट्स के लिए अल्ट्रा चनल्स को सब्सक्राइब करें और डेल आइकन को प्रेस करें मैं ओकार निर्मार की दिशा में जाने वाली कला, संस्कृति, सभ्यता, साहित्त, सभे विधाओं का मैं स्रजक्र और रचनाकार हूँ मैं ओकार दसन्द वृत्तरासुर यग्यपिता त्वष्टा के सम्मुख आता है, तो वे उसे इंद्र से पतिशोध लेने का आदेश देते हैं वृत्तरासुर स्वर्ग पर आक्रमन करके इंद्र को निगल जाता है शची विलाव करती हुई मा शक्ती से प्राथना करती है मा की क्रपा से इंद्र वृत्तरा सुर के पेट से बाहर आते हैं इंद्रव शची कैलाश पर शिव की शरण में जाते हैं वहां शिव इंद्र को प्रताडित करते हैं दूसरी और चिंतित इंद्र और देवी शची को श्री हरी विष्णु ने आश्ट्वासम देकर शांद किया पुर्णाम यग्या पिता आग्या करें किस प्रोजन से मेरा आख्वान किया है मेरे यग्यपुत्र होकर मेरे शत्रु इंद्र से मित्रता करते हुए तुम्हें लाजना आई अपने यग्यपिता का करते हुए तुम्हें विचार नाया मित्रता में लज्चा कैसी यग्यपिता मुझ से शमा याजना कि है और जब इन ने स्वैम ही मित्रतह का आत पड़ाया तो शत्रुता रखने का अर्थी क्या रह जाए कि शत्रुता का अन्ध को अंत कि दो ही प्रकार से होंदा है करतिशोद से अध्Wait क्षमा याचना करें करी मित्रभाव से और यहान दोनों कारे हुए है कि मोजिने करके प्रतिशोद पूर हुआ और उसे क्षमा और से तुम ने उसे Ergebnis क्षमा आवश्य कर दिया तो उस Payulation मोजि नहीं है जली और कप्टी अपनी दुर्बल स्थिती से उबरने के लिए अवसरवादी बनकर चमा भी मांग लेते हैं इतो उक्षमा उनके मन के प्राइश्चिस से उत्पन नहीं होती यह उच्ची दुर्बलता और जल की उत्पत्ति होती है इसलिए मैं तुम्हें पुना साथार करता हूँ इंद्र कप्टी है मित्रता का ढौंग करके अवसर पाते ही वो तुम पर प्रहार करने से चूकेगा नहीं तुमारा हितिसी में है कि मेरी आज्या मानकर इंद्र की मित्रता अस्वीकार कर दो और उसे तुरंद स्वर्ग से पहिश्कित कर दो नहीं अग्या पिता ऐसा नहीं है इंद्र सच्चा मित्र है यदि उसके मन में कपट होता तो वो मेरे विरुद्ध अपे अब देश्कित करके स्वर्ग के सिंहासन को पुलुए मुझ से ले सकता हुए मुझा परन्द उसने ऐसा pale अब तक नहीं किया तो आप करेगा नहीं अग्यपिता वो एसा कभी नहीं करेगा कंगा हूंुज से मित्रता को संबंद नहीं टोड़ोगी नहीं किनी अग्य पिता बाइन में की मित्रता दुक रौना से समभव कि मेरी बात मान लो वस नहीं अग्य पिता इंज की अधि shoots कई का नहीं रखेगी तुझे तुछे अ भाटा भाटा शक्ती अभ्पैसे दर शीम वॉच्टे इसा की मुझे से बचाओ, मुझे मार्ग दिखाओ, माता, मुझे मार्ग दिखाओ स्वार्ग सम्राट वित्रा सुर्की जे, वेवराज इंद्रकी जे स्वार्ग सम्राट वित्रा सुर्की जे, वेवराज इंद्रकी जे स्वार्ग सम्राट वित्रा सुर्की जे हुआ पर समराट के समुग रितिक्रम रनचन करने के लिए वस्थित हैं कि सबसे पहले हमें ये बताओ कि हमारे परम्मित देवराज इंद्र कहां है उनके बिना कुछ भी रूचिकर नहीं लग रहा है यग्यपुत्र इंद्र देवने ये संदेश भिजवाया है कि वे शीख रही आएंगे संदेश भिजवाया है क्या वे हमसे स्वेम मिलकर नहीं जा सकते थे हमारी मित तता से अधिक बढ़कर और कौन सा इसा कारिया है जिसके लिए उन्हें जाना पड़ा बताओ प्रिय परवत क्या बात है उदाज क्यों हो क्या बताओं गुरुदेव आज मुझे अपने प्रिय मित्त नारत की स्मृति पीडित कर रही है रह रहकर उनका स्मरण हो जाता है यदि ऐसा है तो जाकर ढूंड क्यों नहीं लेते हैं कहां ढूंडूने नारतो, विश्णुलोग, प्रह्मलोग, कैलाश, आकाश, नाजने कहां कहां भटकते रहते हैं और फिर जहां मेरा प्रवेश निशेद है मैं उन्हें ढूंड़ने वहां कैसे जा सकता हूं क्रिपा कर उनसे भेंट करने का आप ही कोई उपाए बताएं प्रिय परवत, तुम्हारा प्रेम और मित्रभाव का आकर्शन नारत को यहां खीच कर ला रहा है अब तुम दोलों की भेंट शीग्र हो जाए जय जय ब्रह्मदेव प्रणाम देव गुरु कल्यान भवा कब होगा हमारा कल्यान देव गुरु अर्थात मेरे कहने का यह अभिप्राय है कि क्या मेरे स्वामी सदाही वृत्रासुर के मित्र बने रहकर सुर्गा धीपती होने की गौरव से वंचित रहेंगे प्रणाम देव गुरु कल्यान भवा देव गुरु जब तक देवराज इन्र सचेत नहीं होते तब तक हमारा कल्यान कैसे होगा वे वृत्रासुर की मित्रतामिक होकर अपना गौरव भूल गए हैं हम वृत्रासुर की जय जय कार करते करते अब ठक चुके हैं देव करना इतना सरल नहीं है पवथे जितना के तुम समझ रहे हो असंभाव भी तो नहीं है अठिन अवश्य हो सकता है किन्तु जो कठिनाईया हम भोग रहे हैं उससे अधिक तो नहीं होगा वित्रासुर के अंत का परिणाम भयंकर भी हो सकता है कि देवराज इससे संकट मे के संकट का सामना करने के लिए तैयार हूं तो फिर विलम का क्या कारण है देवराज मुझे वृत्ता सोर से मित्रता तोड़ने का कोई उपाय नहीं सूझ रहा है देवराज मित्रता जो नहीं हो तो उपाय ढूनने में कढ़िनाई होती है किन्तों मित्रता तोड़ने में तो क मैं भृत्रा सुर्च से मित्रताखा नाटक करते ठक गया हूँ अभी आप की सुरक्षा की चिंता त्याक कर दो कि क्जित्यों का यहीं और घ्ता नहीं नहीं है और गॡ्यत्रताखा पर अपना कपच जाल फैला रहे हैं आप स्वयम ही कहें देवर्जी इसके अधरिक्त हमारे पास अनिमार्ग भी क्या है मैंने श्री हरी के परामर्ष के अनुसाब वित्ता सूर से मित्रता की है किन्तों इस मित्रता से मुझे अध्वा देवगण को कोई लाव नहीं हो रहा है इस अपरी इस्तिती के बोच से हम सभी दवे जा रहे हैं सोचते भी हैं कि यह सब कब तक सहन करना पड़ेगा आपकी परिस्तिती दुविधा तर्क इन सभी से सहमत होते हुए भी देवराज मैं यह कहने के लिए बात देहूं कि मित्र के साथ विश्वाज घात करना यह स्वयम के लिए भी धातक सिद्ध हो सकता है देवर्शी अरे मित्र परवर मैं तो तुम्हें से मिलने यहां आया था आओ उस और चलके कुछ मन की चर्चा करते हैं आओ जय जय ब्रह्मदेव गुरुदेव आपने अभी अभी का था कि वृत्रासुर के अंत होने में कठिनाई है क्या है वो कठिनाई गुरुदेव हमें उसका समाधन में बताए देवी सची प्रमदेव ने जब वृत्रासुर को वर्दान दिया था तो उसके अंत का उपाय भी अवश्य सोच लिया होगा प्रमदेव देवताओं के शुपचिन तक हैं आप उनसे पूछे क्या पूछे गुरुदेव यही कि वृत्रासुर का अंत कैसे होगा अब हमें आपके परामर्श के अनुसार ही कारे करना होगा अब देवराज यदि इससे पहले हमारे परामर्श से कारे करते तो परिस्तिती प्रतिकूल नहीं है अनुकूल होती है मैं मानता हूं देवराज किन्तु अब आपको भी हमारी अक्रार्था मानने है वो क्या है हम सब आपके नेत्रित्तु में प्यूम्मदेव के पास चलेंगे आपको यह हमारा नेत्रित्तु करना होगा कि चलिए देवराच तुरानाम जगत्पिता कि स्वर्ग पराय संकट के समधान के लिए हम सब आपकी शरण में आये हैं परमपिता हमें ग्यात था कि हमने जिसे वर्दान दिया है वो आपको समस्थ्याएं देगा अ फिर आप हमें कश्ट देंगे प्रमदेव कश्ट आपको नदें तो फिर और किसे दें हमें यह कहने का तो अधिकार है ही नहीं कि आप असुरों को वर्दान ना दिया करें ताकि वे हमें पीडा न दें और फिर आपको गश्ट न दें हम तो केवल आपसे समस्या का समधान चाहते हैं उपाय पूछना चाहते हैं करण के जिसे आपने वर्दान दिया है उसके अंत का उपाय आपके अतिरिक अन्य कोई जानता ही नहीं है यह गुरु प्रस्पती हम थ्रिष्टी के रचनाकार हैं इसलिए किसी के अंत का उपाय बताना हमारे लिए उचित नहीं तो फिर व्रित्रासुर का अंत हुए बिना इस समस्या का अंत कैसे होगा परम्पिता इस प्रश्ट में छुपेवे सत्य को भी हम समद रहे हैं देवराज के शक्ती उपासक तस्ता और आपके भी शत्रूता के कारण स्वर्ग में जिस अप्री इस्तिती का निर्मार हुआ ह उसका शीग्रंत आती आवशक है ब्रह्मदेव मैं अपने कृति पर लज्जित हूँ हमें कुछ अधिक कहने को विवस्त न करें देवराज कुक्रटी करके आप अने क्वाब लज्जित हो चुके हैं और लज्जित होकर पुनें पुक्रट्य कर लेते हैं जया आकेव कैसा आजर然后 को इसा करें तो ने तो उसके लिए प्रतिष्ठा का प्रश्ण उड़ता है और ना हिनाया नीति का तर्ख है परन्तु जब देवताओं का राजा स्वर्ग का अधिपति ऐसा करे महासागर जितना अच्छरी होता है प्रमदेव मैं भविश में साथान रहूंगा प्रमदेव प्रतिकूल परिस्तितियों से उत्पन कठोर सत्य को देवराज समझ गए अब उने किसी प्रकार व्रत्रसुर्ग से स्वर्ग की रक्षा करनी है स्वर्ग पर उसके अधिकार से सभी पिड़ेती थी कलिए अब उसकी परोंता ए rendo कर सकारा पर श्रिष्टि रशना के समय स्वयम आप ने यह ने ने में धहरीत किया इस वर्ग पर केवल देवराज तथा देवताओं का अधिकार होगा सदा ऐसा ही होगा देवराज आप उपाय बताएंगे तभी होगा परम्पिता सुनो देवराज वितासुर को दिये गए वर्दान के अनुसार उसके अंत के लिए सरुथा भेन उपाय करना होगा क्या है वह उपाई परम्पिता एक नए वज्र का निर्मान करना अगा के निया वज्र हाँ तुम्हारा मूल वज्र तो त्रिशिरा के बद में खंडित हो गया अब एक नए वज्र की आवशक्ता भुआ है देवराज परंतु वो कहां से प्राप्त होगा परम्भीता वह भगवान शिव के क्रपाबात कि किसी तपस्री महरशी की अस्तियों से ही निर्मित होना चाहिए वे महर्शी कौन है प्रम्मदेव जिव जी के परंभाव महर्शी ददीजी जो शीगरी जन देने वाले रुद्रावतार पिपलाग के पिता बनने वाले आपको अपनी अभीष सिद्धी के लिए महर्शी ददीजी की शरण में जाना होगा आपको अपने वर्दान को भलत करें महादेव आपकी समान पुत्र प्राप्ति की इसकी कामना पूर करें देव झुम नमक् मेंठा लुद्रान कामना पूर को अंठा है ओम नमाशी बाइ नमाशी बाइ जागो दिवी सुवर्चा अगवान शीओ ने तुम्हारी आरात्मा स्वितार कर दिया अब तुम शुक नहीं रुद्रावतारी प्रक्र की माधा बनोगी लवान भोलेनात में मेरी प्रात्मा स्वितार तर दिया धन्य हो गया मेरा जीवन जय भोले शंकर आपकी कृपा पाकर मैं धन्य हो गया कर दो